अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद काशिफ खान Autodeals से आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ गाड़ी के तमाम फीचर्स जो कि मौजूद होते हैं हर गाड़ी में। और आपको जैसे कि पता है हर गाड़ी में मुख्तलिफ फीचर्स होते हैं और उनका इस्तेमाल किस तरह से होता है, तो आज हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। मोस्ट कॉमन फीचर्स की अगर बात की जाए तो आपने अमूमन देखा होगा कि आजकल जो गाड़ियाँ यूज़ हो रही हैं उसके अंदर आपको एयर बैग्स मिल रहे हैं, A B S मिल रहा है, फ्रंट कोलिजन प्रिवेंशन की ऑप्शन मिल रही है जिसको Radar बोला जाता है, ब्लाइंड स्पॉट मॉनिटरिंग की ऑप्शन मिलती है, लेन डिपार्चर असिस्ट की ऑप्शन मिलती है, ट्रैक्शन कंट्रोल की ऑप्शन मिलती है, ड्राइव मोड्स उसमें आपको डिफरेंट मिलते हैं like eco idling and E N E charge. तो सबसे पहले हम इनके बारे में डिस्कस करते हैं कि S R S airbag होता क्या है। S R S basically full form है supplemental restraint system airbags. गाड़ी को जब आप ड्राइव कर रहे होते हैं तो आपने अक्सर देखा है कि आपके स्टीयरिंग पे और पैसेंजर साइड पे लिखा होता है S R S airbag. तो ये वही होते हैं कि खुदा न खास्ता जब आप गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं और आपका एक्सीडेंट हो जाता है तो आपका जो फेस है वो स्टीयरिंग पे लगने से बच जाता है। लेकिन इसके लिए कंडीशन ये है कि आपकी सीट बेल्ट लगी होनी ज़रूरी है। खुदा न खास्ता कोई इस तरह का इंसिडेंट हो जाता है तो आप बड़े हादसे से बच सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास ऑप्शन आती है A B S की। A B S भी कॉमनली हर गाड़ी में पाया जाता है। ये एंटी लॉक ब्रेक सिस्टम होता है। सुजुकी के आप कोई पुराने मॉडल की गाड़ी उठा लें तो आपने देखा होगा कि जब उसको ड्राइव कर रहे होते हैं तो अचानक जब आपको इंस्टेंट ब्रेक की जरूरत पड़ती है तो ब्रेक आप लगा तो देते हैं, इंस्टेंट ब्रेक जब अप्लाई हो जाती है तो आपकी गाड़ी स्किट कर जाती है, स्लिप करते हुए जाती है और व्हील्स आपके जैम हो जाते हैं। जबकि A B S में क्या होता है, A B S में आप जब गाड़ी ड्राइव करते हैं, इंस्टेंट ब्रेक अप्लाई करते हैं तो वो आपके टायर्स को कंप्लीट लॉक नहीं करती, बल्कि आप जब इंस्टेंट ब्रेक अप्लाई करते हैं तो कोई ऑब्स्टेकल या हर्डल है उससे आप बच भी सकते हैं। स्टीयरिंग को जैसे ही आप मूव करेंगे तो गाड़ी के टायर उसी तरह ही इजीली मूव हो जाएंगे। थर्ड हमारे पास है Forward collision prevention या Forward collision warning, जिसको Radar भी बोला जाता है। आपने देखा होगा जो न्यूली Pakistan में लॉन्च हो रहे हैं कि विंड स्क्रीन के ऊपर आपको एक कैमरा नुमा एक डिवाइस नज़र आती है जिसको देख के लगता है कि ये रेन सेंसिंग का काम करते होंगे या ये ड्राइव रिकॉर्डर है। तो वो बेसिकली Radar होता है, या तो वो विंड स्क्रीन के अंदर प्लेस हुआ होता है या वो आपके बम्पर की ग्रिल में प्लेस हुआ होता है। इसका मेन पर्पस क्या होता है? मेन पर्पस ये होता है कि गाड़ी आप ड्राइव कर रहे हैं, अचानक से कोई ऑब्स्टेकल आगे आ गया है, आप मोबाइल में लगे हुए हैं या आपका ध्यान कहीं और है, तो इसने फौरन ऑब्जेक्ट को सेंस करके आपको सबसे पहले अलर्ट करना है। अगर आप अलर्ट नहीं होते, अगर आप उसके अलार्म की तरफ आपका ध्यान नहीं जाता, तो गाड़ी ऑटोमेटिकली ब्रेक अप्लाई कर देती है, जो कि Pakistan में फायदेमंद तो है, लेकिन इसका एक नुकसान ये है कि जो पीछे से अगर कोई ट्रैफिक आ रही हो, कोई गाड़ी तेजी से आ रही हो, तो वो आप में हिट हो सकती है। तो इस चीज़ से बचने के लिए बेहतर यह है कि आप खुद सेफ ड्राइव करें और जब ड्राइव कर रहे हो तो कॉन्सेंट्रेशन आपकी फ्रंट पे ही होनी चाहिए, ना कि इधर उधर आप देखें। तो इस चीज़ से काइंडली परहेज करें। फिर जैसे हमने डिस्कस किया था blind spot monitoring system B S M, ये क्या होता है? ये ऐसा फीचर है जो कि आपने गाड़ी में अक्सर देखा होगा कि आपके रिट्रैक्टेबल मिरर्स जो साइड पे मौजूद होते हैं, वहां पे आपको एक लाइक छोटी सी दो गाड़ियां बनी होती हैं और उनके साइड पे आपको थोड़े से इंडिकेशंस नजर आ रही होती हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। अब होता क्या है, जब आप गाड़ी ड्राइव करते हैं राइट या लेफ्ट साइड पे आप देखते हैं एक लेवल वो आता है जहां पे आपको साथ ही कोई गाड़ी या बाइक अवेलेबल है, कोई साथ चल रही है तो वो आपको नजर नहीं आती। वहां पे आपका जो लेवल है वो जीरो हो जाता है, आप वहां पे देख नहीं सकते अपने मिरर से। तो ब्लाइंड स्पॉट मॉनिटरिंग क्या करता है, कुछ ही डिस्टेंस के ऊपर आपको अलर्ट कर देता है, वहां पे वार्निंग लाइट आपकी ऑन हो जाती है। नेक्स्ट हमारे पास आता है लेन डिपार्चर असिस्ट या L D A. इसका क्या काम होता है? इसका काम भी बहुत बेहतरीन है कि जिस तरह आपने देखा होगा गाड़ी आप ड्राइव कर रहे हैं तो अक्सर आपने देखा होगा कि वो क्रॉसिंग की लाइंस आपके रोड के ऊपर बनी होती हैं व्हाइट कलर में। तो आप जब अपनी लेन में जा रहे होते हैं, अचानक आपको पता नहीं चलता या आप लेन से बाहर जाने की कोशिश करते हैं, तो स्टीयरिंग ऑटोमेटिकली रोटेट करके आपको अपनी लेन के अंदर ले आता है। तो उसके लिए आपको एक स्पेसिफिक स्पीड रिक्वायर्ड होती है, minimum fifty to sixty kilometre per hour की स्पीड आपकी होती है, तब ये फीचर उसके ऊपर अप्लाई होता है। फिर सेफ्टी फीचर हमारे पास एक आता है traction control system. Traction control basically क्या है कि ये वो सिस्टम है कि आपने देखा होगा, जैसे मैंने आपको A B S के बारे में बताया था कि जो जिन गाड़ी में A B S नहीं होता था तो आप उसको ब्रेक लगाते थे तो वो स्लिप हो जाती थी गाड़ियाँ। ट्रैक्शन कंट्रोल बेसिकली उन गाड़ियों के अंदर ज़्यादातर होता है जिनमें A B S brakes available हों या A B S से ऊपर जो टेक्नोलॉजी आ गई है, जिस तरह E B D हो गई, इस तरह की टेक्नोलॉजीज यूज हो रही हैं। अब ट्रैक्शन कंट्रोल क्या काम करता है, जब आप गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं, इंस्टेंट आपने ब्रेक लगाई, अब गाड़ी आपकी स्लिप होने से बच जाएगी। Eco idling and E N E charge, इसके बारे में हमने डिस्कस किया था। अगर आपने देखा होगा अमूमन अपनी गाड़ियों में जापानीज में ये ज़्यादातर फीचर आया है, या तो ए के ऊपर सर्कल का साइन आपको नज़र आता है या इको की लाइट आपको नज़र आती है।
या आपने सुजुकी की गाड़ियों के पीछे अक्सर देखा होगा जापानीज पे वहां पे लिखा होता है ई एन ई चार्ज। इन दोनों में डिफरेंस क्या है? Eco Idling बेसिकली ऐसा फीचर है कि जो आपकी फ्यूल की कंजम्पशन को बहुत ही बेहतरीन बनाता है। छह सौ साठ सीसी गाड़ियां जो Pakistan में इस्तेमाल हुई हैं, जापानीज इंपोर्टेड गाड़ियां, आप गाड़ी जब ड्राइव करते हैं, आप किसी सिग्नल पे या रश वाली जगह पे ब्रेक लगाते हैं तो आप देखते हैं कि आपका इंजन स्टॉप हो जाता है, आपका इंफॉर्मेशन क्लस्टर ऑन रहता है बट इंजन आपका स्टॉप है, आपका ए सी भी ऑफ है, कंप्लीट जो है आपका कनेक्शन कट जाता है फ्यूल के साथ गाड़ी का। तो जैसे ही आप गाड़ी को ड्राइव करने के लिए ब्रेक से पांव हटाते हैं तो ऑटोमेटिकली गाड़ी स्टार्ट हो जाती है। इसको बोलते हैं Eco Idling. नेक्स्ट हमारे पास आती है E N E charge. E N E charge eco idling का लेटेस्ट फीचर है कि जब आप गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं, ब्रेक आपने प्रेस की, आपके इंजन के सारे फीचर्स बंद हो गए, फंक्शंस बंद हो गए, काम करना छोड़ दिए, लेकिन जो आपका ए सी है वो इसकी बैटरीज पे कन्वर्ट हो जाता है जो कि पैसेंजर सीट के नीचे अवेलेबल होती है। तो ई एन ई चार्ज और Eco Idling में मेजर डिफरेंस ये होता है कि ई एन ई चार्ज में आपका ए सी बंद नहीं होता, जबकि Eco Idling में आपका ए सी भी बंद हो जाता है। ये वो बेसिक फीचर्स हैं जो आपके साथ हमने डिस्कस किए हैं। ये कॉमनली हर गाड़ी के अंदर यूज होते हैं। इनका इस्तेमाल क्या होता है, इनका तरीक़ेकार क्या होता है, ये किस तरह से अप्लाई होते हैं, ये आपको गाइड कर दिया गया है। बाकी आप इस वीडियो को कंप्लीट देखें, इससे मुतल्लिक आपकी कोई सजेशन हो, कोई क्वेश्चन हो तो लाजमी हमें बताया करें ताकि हम अपनी वीडियो को मज़ीद बेहतर कर सकें और आपके साथ कीप इन टच रहें। तो इंशाल्लाह मुलाकात होगी आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में। तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।
अपनी गाड़ी बेचने के लिए Autodeals पर बहुत आसानी से ऐड लगाएं। हाई क्वालिटी फोटोज अपलोड करें, प्राइस, कॉन्टैक्ट डिटेल सेट करें, गाड़ी को तेज़ी से बेचने के लिए फीचर्ड करें। अभी विजिट करें Autodeals डॉट।